श्री सद्गुरु देवाय नमः। भाइयों बहनों, जीवन में चाहे कितने भी दुख आए, कैसा भी संकट आए, कभी धैर्य नहीं खोना चाहिए। जीव को विश्वास करना चाहिए कि यह संकट हमको जगाने आए हैं कि हम इस मृत्युलोक में केवल केवल और केवल परमात्मा का भजन कर उनको पाने के लिए ही आए हैं। वरना खा पी कर विषय भोगों को भोगते तो जन्म जन्म से आ रहे हैं, उससे क्या होगा? हर बार की तरह इस बार भी मौत आएगी, फिर जन्म होगा, फिर मृत्यु होगी। मानव तन का, मानव तन अगर मिला है तो उसका सदुपयोग करो। राधा नाम का जप करके परमात्मा को पालो, जिससे आना जाना खत्म हो जाए। हमारे दुखों का यही अंत है, वरना जीवन में सिर्फ दुख ही दुख है, सुख केवल परमात्मा के नाम में है। अतः जितना हो सके राधा नाम का जाप करें और काल चक्र से बचकर निकल जाएं। आज जो कथा यह दास सुनाने जा रहा है उसे आगरा से सावित्री जी ने भेजा है। इस कथा को जानकर आप भी समझ जाएंगे कि राधा नाम के जप से अनहोनी होनी में बदल जाती है, राधा रानी की कृपा मिल जाती है। इस कथा को पूरा जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक अवश्य देखिएगा। उससे पहले जिन लोगों ने Achyut Prabhat यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबा दें, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन लगातार आपको मिलते रहें। इसी के साथ अगर आपको राम नाम की प्रताप से जुड़ी सत्य कथा का आनंद लेना है तो हमारे दूसरे चैनल गोकुल भवन अयोध्या को जरूर देखें। सावित्री जी ने बताया, गुरुदेव आपको कोटि कोटि प्रणाम है। गुरुजी आपके कारण ही मेरे जीवन के सभी दुख दर्द दूर हो सके। गुरुजी आप जो कार्य कर रहे हैं उसके बारे में कहने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है। जब हर तरह से लोगों को निराशा मिलती है तो आप उन दुखी लोगों को अपना लेते हैं और नाम दान देकर उनके प्रारब्ध से आए संकट जो कि उनके जीवन को नष्ट कर रहे हैं, जिसके चलते वह आत्महत्या जैसा जघन्य अपराध करने के करने से भी नहीं चूकते, उससे बचा लेते हैं। गुरुजी मैं आपके दोनों चैनलों को देखती हूँ। लोगों के अनुभव को देखकर लगता है कि जिनकी कि उनकी कितनी दुआएं आपको मिलती होंगी। गुरुजी आपने मुझे भी नाम दान देकर अनुग्रहित किया है। मेरे जीवन के अंधेरे को दूर कर सूरज का प्रकाश भर दिया है। आज मैं और मेरा परिवार बहुत सुखी है, जिसका कारण केवल आप और राधा नाम है। गुरुजी आज मैं अपने जीवन के उसी अनुभव को आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, जिससे लोगों को नाम जप के करने की प्रेरणा मिल सके। गुरुजी मेरा नाम सावित्री है। मैं उत्तर प्रदेश के मेरठ जनपद की रहने वाली हूँ। मेरा विवाह 2021 में हुआ था। मेरी ससुराल आगरा ज़िले में है।
मेरे ससुराल में मेरी सास, ससुर, एक देवर और एक छोटी नंद है। शुरू में तो सभी कुछ अच्छा चल रहा था। कुछ समय के बाद मेरी सास मुझको बात बात पर खरी खोटी सुनाने लगी। मेरी नंद और देवर भी उन्हीं का साथ देते थे। मैंने जब यह बात अपने पति से कही तो वह मुझसे कहने लगे कि तुमने ही कुछ ऐसा किया होगा जो वो ऐसा कर रही हैं, सारी गलती तुम्हारी होगी। मैं अकेले में बहुत रोती थी। मेरी सुननी वा, मेरी सुनने वाला कोई नहीं था। मायके में यह सब बता नहीं सकती क्योंकि मेरे पिताजी को दो हार्ट अटैक आ चुके थे। डॉक्टर ने कहा था तीसरा इनके लिए घातक हो सकता है, इसलिए सभी लोग उनसे इस तरह की कोई बात नहीं करते थे कि जिससे उनको कष्ट होगा। पर मैं क्या करूं, मेरी समझ में कुछ नहीं आता था। रोज ही मुझको खरी खोटी सुनने को मिलती थी। आए दिन वही कलह होती रहती थी। कहते हैं ना, जिस घर में रोज कलह होती है वहाँ बरकत नहीं होती। यही हाल वहाँ पर भी था। मेरे देवर की नौकरी नहीं लग रही थी। नंद के लिए लड़का देखा जा रहा था, किंतु कहीं कोई बात नहीं बन रही थी। इसके लिए भी मुझे ही ताना मारा जाता था कि मेरे कदम इतने अशुभ हैं, तभी इस घर में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा। मेरे पति पहले तो कभी-कभी मेरे लिए कुछ बोलते भी थे, किंतु उन्होंने भी अपने घर वालों का ही साथ दिया। हालात यहाँ तक हो गए कि मेरे ससुराल वाले मेरे तलाक की बात भी करने लग गए। मैं हमेशा रोती रहती और भगवान से कहती कि मुझसे ऐसी क्या गलती हो गई जो कि मेरे जीवन में सिर्फ और सिर्फ कष्ट ही मिल रहे हैं। एक दिन जब मैं अपने मैके गई तो मेरी सहेली मुझसे मिलने आई तो उसने मेरे उतरे चेहरे को देखकर कारण पूछा। मैं अंदर से भरी हुई थी, मैं रो पड़ी। मैंने उसको सब कुछ बता दिया। उसको सुनने के बाद उसने मुझसे कहा, परेशान मत हो। उसने मुझे आपका राधा नाम की महिमा का वीडियो दिखाया और बोली, तुम यहाँ बात कर लो, हो सकता है कि तुम्हारी समस्या का कोई समाधान मिल जाए। जिसके बाद गुरुजी मैंने आपसे फ़ोन पर बात की। जब मैंने आपको बताया तो आपने कहा, परेशान मत होना, नाम से बढ़कर कोई शक्ति नहीं, तुम्हारे सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे। जिसके बाद आपने मुझे 20 मिनट तक हर एक बात समझाई। जिसके बाद राधा नाम का दान देकर उसके जपने की विधि और सावधानी के बारे में समझाया। गुरुजी जैसा आपने बताया मैंने वैसा ही राधा नाम जप करना शुरू कर दिया। गुरुजी मुझे नहीं पता था कि राधा रानी की कृपा मुझ पर इतनी जल्दी होने लग जाएगी। गुरुजी 15 दिन में ही मुझे राधा रानी के दिव्य दर्शन हुए, जिससे मुझे बहुत आनंद मिला। यह बात जब आपको बताई तो आपने कहा कि राधा रानी की कृपा तुमको जल्द मिल जाएगी। गुरुजी आपकी बात एकदम सत्य साबित हुई। नाम जप के एक माह के बाद मेरे ससुराल वालों के स्वभाव में परिवर्तन आना शुरू हो गया और करीब 1.5 माह के बाद मेरे ससुराल वाले मेरे अनुकूल हो गए।
गुरुजी, मुझे तो विश्वास ही नहीं हुआ कि राधा रानी की कृपा इतनी जल्दी मिल जाएगी। जो सास बिना गाली के बात नहीं करती थी, उसकी जबान में मिठास आ गई। मेरा पति मेरा ख्याल रखने लग गया। यही नहीं गुरुजी, अब मैं गर्भवती भी हो गई हूँ। गुरुजी, राधा रानी बड़ी कृपालु हैं, वह कृपा करने में बिल्कुल देरी नहीं करती। हमसे गलती हो सकती है, उनकी तरफ से कृपा करने में कृपा करने में कोई देरी नहीं होती। गुरुजी, आज मैं बहुत खुश हूँ। यह खुशखबरी सबसे पहले मैं आपको दे रही हूँ। गुरुजी, अपनी कृपा ऐसे ही हमारे ऊपर बनाए रखना, जिससे कि जीवन में कभी राधा नाम का जब मैं भूलूं नहीं। मुझे आज के समय में जितनी भी खुशियाँ मिली हैं वह सब आपके द्वारा मिली है, आपके द्वारा दिए गए राधा नाम से मिली है। गुरुजी, मैं आपको कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ। गुरुजी, अपना आशीर्वाद हम पर ऐसे ही बनाए रखिएगा। राधे राधे। भाइयों बहनों, आपने देखा जब सारे सहारे छूट जाते हैं तो राधा रानी कैसे आपका हाथ पकड़ लेती हैं। आपका केवल एक काम है कि आप निरंतर राधा नाम का जाप करते रहें, जिससे कि राधा रानी की कृपा आपके जीवन में हमेशा हमेशा बनी रहे। आपको यदि यह कथा पसंद आई हो तो कमेंट में राधे राधे लिखना मत भूलिएगा। अगर आपके पास भी बांके बिहारी की कृपा, वृंदावन और राधा रानी से जुड़ी कोई सच्ची कथा हो तो उसको मेरे व्हाट्सएप या ईमेल पर भेज सकते हैं। ईमेल और व्हाट्सएप नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। राधे राधे।